आजकल बहुत देखने में आता है कि अविश्वासी लोग जो हैं वो बहुत से पास्टर्स की फ़ोटो अपने प्रोफाइल पिक्चर में भी लगा कर रखते हैं, अपने सोशल मीडिया हैंडल पे भी लगा कर रखते हैं, अपने स्टेटस पे भी लगा कर रखते हैं। अलग अलग जो जो उनके पसंदीदा पास्टर हैं, जिन जो उनको अच्छे लगते हैं, वो उन सब तरफ उनको उनकी मतलब उनकी आइडेंटिटी, अपनी आइडेंटिटी चेंज होकर वो बदल चुकी है उनके फेवरेट पास्टर में। और मैं आपको बता दूं कि ये भी जो है एक मूर्ति पूजा है, ये भी एक मूर्ति पूजा है। आपकी अपनी आइडेंटिटी जो है वो आपकी अपनी यूनिक आइडेंटिटी है। और अगर आप किसी को जो है इस कदर उस उसको प्रेम करते हो कि आपका प्रेम जो है वो प्रभु से हटकर उस व्यक्ति के प्रति उस, उस व्यक्ति की तरफ आ गया है, तो ये जो है आप गलत कर रहे हो। ये मूर्ति पूजा है, ये एक तरह का व्यभिचार है। ठीक है, मैं आपको बताता हूँ कि जो कलीसिया है ना, कलीसिया वो है दुल्हन और यीशु मसीह है दुल्हा, और जो सेवक हैं, सेवक हैं दूल्हे के मित्र। ठीक है, अब जो दूल्हे के मित्र हैं यानी जो सेवक हैं, उनका काम क्या है कि दूल्हे के आने तक दुल्हन को तैयार करना है, दुल्हन को दूल्हे के लिए तैयार करना है, दुल्हन को दूल्हे की खूबियाँ, उसकी अच्छाइयाँ, उसकी खूबसूरती, इन सब चीज़ों के बारे में बता बता कर, व्याख्यान कर कर के कर कर के कर कर के दुल्हन के दिल में दूल्हे के प्रति प्रेम, आदर, समर्पण, ये सारी चीज़ें जो हैं वो पैदा करना है। ठीक है, अब आप सोचिए कैसा होगा कि जो दूल्हे के मित्र हैं वो जब दूल्हे को आने में समय लग रहा है तो दूल्हे के मित्र बजाय दुल्हन को दूल्हे के विषय में बताने के, उसके उसका प्रेम जो है दुल्हन के दिल में पैदा करने के, अपनी ही खूबसूरती दिखाकर, अपने ही अच्छे बोलने का तरीका दिखाकर, अपने ही जो है चलने फिरने का, ये सारी चीज़ों का तरीका दिखाकर, अपनी ही चकाचौंध दिखाकर दुल्हन को यदि अपने ही तरफ आकर्षित कर ले और दुल्हन को पता भी ना चले कि वो कब दूल्हे के लिए जो प्रेम और समर्पण जो है उस दुल्हन के दिल में होना होना चाहिए था, वो दूल्हे से हटकर जो है वो थोड़ा थोड़ा दूल्हे के मित्र की तरफ आकर्षित होने लगा है। अब सोचिए दूल्हे को कैसा लगेगा। क्या कोई दूल्हा, दुनिया का कोई दूल्हा ये पसंद करेगा कि उसकी दुल्हन अब उस दूल्हे के तस्वीर हटाकर, दूल्हे की पिक्चर ना लगाकर जो है दूल्हे के मित्र की पिक्चर अपनी प्रोफाइल में लगा रही है, या दूल्हे के मित्र को देखकर खुश हो रही है कि हा हा कितना खूबसूरत है, कितना प्यारा है, कितना अच्छा बोलता है, कितना अच्छा गाता है।
आप खुद सोचिए कि यदि ऐसा यदि दुल्हन करने लगे तो क्या दूल्हे को इस बात से खुशी होगी या कि दूल्हे को इस बात से दुख होगा, है ना। ये बात जो है आपको समझना है। और यदि आप ऐसा कर रहे हैं, यदि इस तरीके की चीज़ें आप कर रहे हैं, तो याद रखिए ये एक व्यभिचार है, ये एक पाप है, ठीक है। जो लोग इंसानों की तारीफ के भूखे हैं ना, जिन लोगों को लोगों भीड़ की वाहवाही सुनना अच्छा लगता है, वो लोग कभी भी आपको ये नहीं बताएंगे, याद रखना। ये सिर्फ आपको वही बताएगा जो पूरी तरीके से समर्पित है परमेश्वर की सेवा के लिए, दूल्हे की आज्ञाकारिता के लिए, क्योंकि दूल्हा इस काम के लिए अपने मित्र को तनख्वाह दे रहा है, पैसा दे रहा है, उसके खर्चे उठा रहा है। उसको बोला है मित्र को कि मैं आ रहा हूं, जब तक मैं आता हूं दुल्हन को मेरे लिए तैयार रखना और मैं तेरा सारा खर्चा उठाऊंगा, तेरी सारी ज़रूरतें पूरी करूंगा, तुझे सुरक्षा दूंगा, मेरे लोग तेरी रक्षा करेंगे, तेरे बाल बच्चों को संभालेंगे, सब कुछ करेंगे तेरे लिए। तेरा सिर्फ इतना काम है कि तू मेरी दुल्हन को तैयार करना। यानी कि जो यीशु मसीह है वो सेवकों को कहता है कि मैं तुम्हारा सारा खर्चा उठाऊंगा, तुम्हें बटुआ रखने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें झोली रखने की ज़रूरत नहीं है, दो जोड़ी कपड़े रखने की ज़रूरत नहीं है, तुम बस मेरी दुल्हन को मेरे लिए तैयार करो, तुम्हारी सारी ज़रूरतें मैं पूरी करूंगा, तुम्हारे सारे खर्चे मैं उठाऊंगा। और वो करता भी है, वो हमारी ज़रूरतें पूरी करता भी है। लेकिन हमें इस बात का ध्यान रखना है कि ऐसा ना हो कि दुल्हन जो है वो दूल्हे की तारीफ़ करना छोड़कर, दूल्हे की महिमा करना छोड़कर अपनी जो है दूल्हे के मित्र की ही महिमा करने लगे। आजकल आप देखते हो ना, चर्चेज में जब गवाही दी जाती है तो गवाही देने में जब कैसे कहते हैं, गवाही देने में कि मेरे जीवन में ये काम हो गया, पास्टर जी ने प्रार्थना करी और इनकी प्रार्थना करने से मैं चंगी हो गई, परमेश्वर ने मुझे चंगा किया, प्रभु यीशु मसीह के नाम को महिमा मिले। पास्टर का नाम लेना ज़रूरी है, नाम लेना ज़रूरी है किसने किया, अदरवाइज ऐसा ना हो, पास्टर को ये भी तो डर है ना, ऐसा ना हो कि कोई और पास्टर उसकी गवाही चुरा ले और अपनी अपनी भीड़ को दिखा दे कि देखो देखो हमने ये हमने किया। ये डर है लोगों के दिमाग में, इस करके कहते हैं नाम लेना ज़रूरी है। लेकिन मैं कहता हूँ गवाही देनी है, कभी मेरा नाम नहीं लेना, मुझे मेरी तारीफ़ नहीं चाहिए, मेरा नाम कभी नहीं लेना और कभी मुझे धन्यवाद नहीं करना है। जितने लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, जो Zoom Meeting पे मेरे साथ जुड़े हुए हैं, उनको पता है मैं ये बात सिखाता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि दूल्हे ने मुझे काम दिया है दुल्हन को तैयार करने के लिए, और मैं दूल्हे के प्रति पूरी तरीके से समर्पित और वफादार हूँ कि मुझे दूल्हे की हर जो है आज्ञा का पालन करना है, क्योंकि वो मेरा खर्चा उठा रहा है ना, मैं फ्री में तो नहीं काम कर रहा, वो मुझे खर्चा दे रहा है, वो मेरी ज़रूरतें पूरी कर रहा है, और मुझे सिर्फ इतना करना है कि मुझे जो मुझे तनख्वाह दे रहा है मुझे उसके प्रति ईमानदारी दिखानी है। तो मुझे भैया मुझे मेरी तारीफ़ नहीं चाहिए, मुझे लोगों की वाहवाही नहीं चाहिए, मुझे संसार की बड़ाई नहीं चाहिए। तुमको जो है अगर अगर चंगाई मिलती है, दुल्हन को अगर खांसी ज़ुकाम हुआ है, यानी कलीसिया में किसी कलीसिया मेंबर को या किसी को बीमारी हुई है, कुछ दिक्कत हुई है, तो दूल्हा दवाई भी भेजता है, दूल्हा उपचार भी भेजता है, दूल्हा ठीक करता है, लेकिन वो दवाई मेरे हाथ में भेजता है। और मैं क्या करता हूँ, मैं दूल्हे से यानी यीशु मसीह से चंगाई लेकर या दवाई लेकर दुल्हन को यानी कलीसिया को दे देता हूँ।
अब कलीसिया जो दुल्हन बीमार पड़ी, दूल्हे से मैंने सामान लिया और दुल्हन को दे दिया, लेकिन दुल्हन बोले कि वाह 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 वाह, ये मित्र जो है, जो दूल्हे का मित्र है, ये कितना अच्छा है, इसने समय पर मुझे दवाई ला कर दी और इसी ने मुझे चंगा कर दिया, इसी ने मुझे ठीक कर दिया। तो ये जो है एक पाप है, यही गलती तो शैतान ने करी थी। शैतान का क्या काम था? शैतान का काम था परमेश्वर की महिमा से संसार को, परमेश्वर की बनाई हुई सृष्टि को अवगत कराना और परमेश्वर की महिमा लेकर परमेश्वर को देना। लेकिन जब समय बीता तो धीरे धीरे लोग जो हैं परमेश्वर की महिमा परमेश्वर को ना देकर शैतान को ही देने लगे, जिससे उसका मन फूल उठा, वो अपने आप को ही कुछ समझने लग गया। आज यही तो हो रहा है, लोगों को पता भी नहीं है। ये जो बड़े बड़े चकाचौंध, बहुत ज़्यादा जो जो बड़े बड़े जिनकी चकाचौंध है ना, वो लोगों की तारीफ से लोग उनके पैरों पे गिरते हैं जाकर। कितनी हैरानी की बात है, और उनकी बुद्धि काम नहीं करती। भैया स्वर्गदूत ने बोल दिया था कि मेरे पैरों में मत गिर, मैं तेरे जैसा ही संगीदास हूँ, मेरे पैरों में मत गिर, क्यों तू मेरी सारी मेहनत पे पानी फेरेगा, मेरे को क्यों दंड सजा दिलाएगा। स्वर्गदूत ने ये बात बोल दी थी। लेकिन इंसान नहीं डरते, इंसान नहीं डरते, अपने पैरों पे गिरवाते हैं प्रभु की दुल्हन को, प्रभु की दुल्हन को अपने पैरों पे गिरवाते हैं, अपने सामने दंडवत करवाते हैं और डर भी नहीं लगता। पता नहीं उनको जानकारी नहीं है या उनको तारीफ सुनते सुनते, लोगों की तारीफ सुनते सुनते मजा आने लगा है कि चलो अच्छा है चलने दो। जो नहीं जानते उनके लिए तो मैं आ, कुछ नहीं कह सकता। जो जानकर भी अनजान है उनका न्याय परमेश्वर करेगा। लेकिन अब आप लोगों को ये पता चल गया है तो ऐसा गलती मत करना। जो भी पास्टर है, चाहे कितना ही सुंदर क्यों ना हो, चाहे कितना ही अच्छा क्यों ना हो, चाहे कितना ही अच्छा क्यों ना बोलता हो, चाहे कितने ही अच्छी चीज़ें उसके पास क्यों ना हो, उसके पास जो कुछ भी है वो उसका कुछ भी नहीं है, वो उसको परमेश्वर ने दिया, दूल्हे ने दिया है, दुल्हन की देखभाल के लिए, दुल्हन को तैयार करने के लिए, दुल्हन की रखवाली के लिए। और अगर आप उसकी चीज़ों की वजह से, उसके अच्छे बोलने की वजह से आप उसी के दीवाने हुए जा रहे हो और आपको पता भी नहीं है कि कब आपका प्रेम, आपका डिवोशन जो है वो दूल्हे से हटकर, यानी यीशु मसीह से हटकर वो उस पास्टर के प्रति आ गया है, तो आप खतरे में हो। और आपको मैं बताना चाहता हूँ, आप कभी भी आप स्वर्ग राज्य में प्रवेश नहीं कर पाओ, क्योंकि ऐसी दुल्हन दुल्हे के दुनिया के किसी दूल्हे को ऐसी दुल्हन नहीं चाहिए जो उससे पूरी तरह समर्पित ही ना हो, जो उससे पूरी तरह से प्यार ही ना करती हो। हर एक दूल्हे को चाहिए कि उसकी दुल्हन आंखें बंद करके उससे प्यार करे, उस पर आंखें बंद करके भरोसा करे, पूरी तरीके से उसके लिए समर्पित हो। ऐसा ना हो कि दूल्हे के मित्र की खूबसूरती देखकर दूल्हे के मित्र पर ही फिदा हो गई। इसलिए ऐसी दुल्हन नहीं बनना। यदि आप ऐसा कर रहे हैं तो ऐसा करना बंद करें, ठीक है। अपने पिक्चर्स, अपने profile picture, social media handles और सब चीज़ों से आप जो है आ, ऐसी पिक्चर्स हटा दो जहाँ पर कोई भी पास्टर, चाहे वो दुनिया का कोई भी व्यक्ति हो, उसकी पिक्चर्स है, उसके अपने स्टेटस में, हाँ कोई मैसेज है वो मैसेज आप शेयर कर रहे हो उसमें दिक्कत नहीं है, लेकिन कंटिन्यूसली मैंने देखा बहुत सारे लोग कंटिन्यूसली के जो है स्टेटस में भी लगा रखा है, फेसबुक में भी लगा रखा है। बात स्टेट फेसबुक या स्टेट व्हाट्सएप स्टेटस की नहीं है, बात साइकोलॉजी की है कि आपका दिमाग जो, क्योंकि ये सारी चीज़ें दिन भर आपके सामने आती रहती है ना, फेसबुक भी ये भी आपके सामने आती रहती है, तो जो चीज़ें आपकी आंखों के सामने आ रही है आपने अपने हाथों से स्टेटस पर लगाया, प्रोफाइल में लगाया, धीरे धीरे आपका डिवोशन, आपका प्रेम, आपकी भक्ति उसी की तरफ हो जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। ये साइकोलॉजिकली काम करता है, सबकॉन्शियस माइंड में काम करता है, आपको पता भी नहीं चलता कि कब आपकी भक्ति, आपका डिवोशन हटके जो है उस व्यक्ति की तरफ आ गया है। इसलिए छोटी छोटी बातों का ध्यान दीजिए। जिसने आपके लिए क्रूस पर अपनी जान दी है, जिसने आपके लिए कुर्बानी सही है, जिसने आपके लिए स्वर्ग छोड़कर दुनिया में आया है, उसी को आपकी पूरी मोहब्बत, आपका पूरा प्रेम और आपका पूरा समर्पण पाने का हक है, और किसी को नहीं है। और किसी और को देना भी मत, दोगे तो व्यभिचार होगा। व्यभिचार नहीं करना। व्यभिचार सिर्फ एक ही तरीके का नहीं होता, ये भी व्यभिचार है, ठीक है। अगर ऐसा कर रहे हैं तो आज ही तौबा पश्चाताप करें और पूरी तरीके से अपने दिलो जान से प्रभु यीशु मसीह से प्यार करें, उसी को अधिकार है। God bless you.